हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक आपका अपने चैनल फूड इन चार्ज में बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स आज मैं आप लोग के लिए करके आई हूं साबुदाना और आलू की टिक्की की रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी और करंची बनती है इसे बनाने के लिए हमने लिया है बन कप साबुदाने और बन बॉयल डालू साबुदानों को हम मिक्सर जाल में डाल कर इसे थोड़ा सा ग्रेंट कर लेंगे और आलू को हम अच्छी तरह से मैश कर लेते हैं आप चाहें तो इसे ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हैं, मैंने इसे मैश किया है, हम आलू को अच्छी तरह से मैश करेंगे, ताकि इसमें कोई भी गुठलिया नारे हैं, तो चलिए अब हमारे आलू अच्छी तरह से मैश हो चुकी हैं, अब हम इसमें डालेते हैं साबुदा इसकी वीडियो में शूट नहीं कर पाई हूं इसके लिए सौरी है मैंने स्क्रीन के ऊपर इसकी इंग्विडियन्स को लिग दिया है आप इसे स्क्रीन सौट करके देख सकते हैं आप इसे जरूर से डाले के पके अपिह भी तो चलिए अब हम इसे मिला लेते हैं तो हम स्पून की मदद से आम अजया हिए तो ये देखी हमें इसे अच्छी तरह से मिलाना है ताकि मसाले अच्छी तरह से मिल जाएं और अब हम इसका एक टिक का फॉर्म बना लेते हैं ये देखी हमने इस तरह से इसकी टिकी तयार कर ली है आप हाथ में वाइल जरूर लगा लिजेगा वरना ये हाथ में चिपकते है तो ये देखी है हमारी टिकी एक बंद चुकी है इसी तरह से हमें अपनी सारी टिक्कियों को कर लेना है तैयार तो हमारी सारी टिकी हो चुकी है तैयार अब हम छलते हैं फ्राइंग की तरफ पैन में हमने वाइल डाल लिया है आप वायल deep fry भी इसे कर सकते हैं, मैंने इसे deep fry नहीं किया है, बस थोड़े से वायल में मैंने इसे बनाया है, अब हम इसमें one by one करके सारे टिक्के डाल लेंगे यह बहुत ही करंची और टेस्टी सी बनती है, आप इसे अपने घर में जरूर बनाया है, तो यह देखिए, अब हमारे टिक्के जो हैं, वो एक साइड से अच्छी तरह से पक चुके हैं, हम इने पलट लेते हैं देखिए, इनमें कितना अच्छा सा कलर आया है, फ्रेंड्स, आपको मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं, आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं, तो आप मेरे वीडियोस को करें लाइक, मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब, और बिल आइकन दबाना बिलकुल भी न भूल तो चलिए अब हमारे टिक्के जो है वो अच्छी तरह से सीख चुके हैं और अब हम इने निकाल लेते हैं सर्विंग के लिए तो हमारी टिक्के बनकर हो चुके तयार टेक केर फ्रेंड्स बाइ